हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने ही चैनल एस एम आई आई पे। और दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे RATNAMANI METALS & TUBES LIMITED के स्टॉक की। इस स्टॉक में फ्राइडे के दिन बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट देखने को मिली थी। नियरली सेवन परसेंट के अराउंड इस स्टॉक में तेज़ी देखने को मिल रही थी। और ये जो स्टॉक है twenty three hundred and fifty rupees पे क्लोज हुआ था एट थ्री थर्टी पी एम। अब आने वाले टाइम में इसके टारगेट क्या रह सकते हैं, इसमें इतनी बड़ी तेज़ी क्यों चल रही है, आइए सारे डिटेल एक एक करके हम इसके चेक कर लेते हैं। इसकी फाइनेंशियल ग्रोथ भी जान लेते हैं, टेक्निकल लेवल भी चेक कर लेते हैं। तो एंड तक आप हमारे वीडियो के साथ बने रहें, कोई भी पॉइंट मिस मत करें। सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हो, पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर दें। इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोज़ का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक भी ज़रूर कर दें और इस वीडियो को आप अपने फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। सो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इसके स्टॉक की ही पास्ट परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो एक दिन में क्लियरली इस स्टॉक में बहुत ही बड़ा पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल चुका है। यदि लास्ट फाइव डे का डाटा देखें तो यहाँ पे नियरली फ्लैट ट्रेंड देखने को मिल रहे हैं। पहले इस स्टॉक में करेक्शन चल रही थी, लेकिन लो सपोर्ट लेवल से दैट इज ट्वेंटी वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी के अराउंड इस स्टॉक ने ट्रेंड रिवर्सल शो किया है। यदि इसका वन मंथ का चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पे थ्री पॉइंट एटी नाइन परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स ही देखने को मिलेंगे। सिक्स मंथ का चार्ट देखोगे सेवन पॉइंट सिक्सटी नाइन परसेंट की रैली इस स्टॉक में देखने को मिल जाएगी। आइए अब इसका लास्ट वन ईयर का पैटर्न देख लेते हैं। तो यहाँ पे जरूर ट्वेंटी टू पॉइंट फिफ्टी वन परसेंट के रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। आइए अब इसका थोड़ा लॉन्ग टर्म का पैटर्न देख लेते हैं। फाइव ईयर का पैटर्न देखें तो यहाँ पे बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे। हंड्रेड एंड नाइन्टी थ्री परसेंट के मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे। तो क्लियरली लॉन्ग टर्म में ये जो स्टॉक है एक मल्टी बैगर स्टॉक निकल कर आ रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पे भी मल्टी बैगर रिटर्न्स ही देखने को मिलेंगे। Two thousand eight hundred twenty four percent के रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। तो ये जो स्टॉक है कंटिन्यूसली रैली ही शो कर रहा है, ग्रोथ ही शो कर रहा है। बहुत ही बढ़िया मोमेंटम इस स्टॉक ने दिखाया है। इस स्टॉक की प्राइस जो है वो ट्वेल्थ मई टू थाउजेंड सिक्स को एटी रुपीज़ थी। आज ये जो स्टॉक है ट्वेंटी थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ पर पहुंच चुका है। क्लियरली इसमें बहुत ही अच्छा ग्रोथ पैटर्न देखने को मिल चुका है। उस टाइम यदि आपने वन लाख रुपीस इन्वेस्टमेंट करके इस स्टॉक में रख ली होती तो करंटली उसकी जो वैल्यू है नियरली ट्वेंटी नाइन लाख हो गई होती। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कैसे STOCK MARKET में लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा कमाया जा सकता है, लेकिन इसके लिए आपको अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स में ही इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। तो आइए इसके डिटेल हम एक एक करके चेक कर लेते हैं। पहले लेटेस्ट क्वार्टर के नंबर चेक कर लेते हैं। इस कंपनी के जो स्टार्टिंग हुई थी नाइनटीन हंड्रेड एटी थ्री में हुई थी, इंडिया बेस्ड कंपनी है। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ इसके टू थाउजेंड टू हंड्रेड फोर्टी सेवन है।
आइए इसके क्वार्टरली डाटा एक बार चेक कर लेते हैं। तो दिसंबर 21 का नंबर चेक करें तो यहाँ पे रेवेन्यू में 110 परसेंट की ग्रोथ थी, नेट इनकम में 48 परसेंट की ग्रोथ है, लेकिन मार्जिन अंडर प्रेशर दिख रहे हैं, 29 परसेंट की रिडक्शन शो कर रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि इनपुट कॉस्ट का प्रेशर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। आइए इसकी ऑपरेटिंग जो इनकम है वो भी चेक कर लेते हैं। तो ऑपरेटिंग इनकम में फिर अच्छा ट्रेंड देखने को मिल रहा है, 66.4 परसेंट की रैली देखने को मिल रही है। तो अब हम इसके लास्ट क्वार्टर के चेक कर लेते हैं। दिसंबर सितंबर 21 के नंबर चेक करें तो यहाँ पे रेवेन्यू में नेट इनकम और मार्जिन आपको इम्प्रूवमेंट ही शो कर रहे हैं। मार्जिन में ज़रूर स्लाइट पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला है, लेकिन रेवेन्यू और नेट इनकम 20 परसेंट से ज़्यादा ग्रोथ जो है वो शो कर रहे हैं। जून 21 में इसके रेवेन्यू में नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिला था, इनकम, मार्जिन और ऑपरेटिंग इनकम में जरूर पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिला था। मार्च 21 के नंबर्स देखें तो यहाँ पे भी ऑल फाइनेंशियल पैरामीटर पॉजिटिव ही ग्रोथ शो कर रहे हैं। तो ओवरऑल इसके फाइनेंशियल जो है वो पॉजिटिव ही देखने को मिल रहे हैं। तो आइए इसके लेटेस्ट जो है वो trend quarter on quarter basis पे भी चेक कर लेते हैं, देख लेते हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इसका फाइनेंशियल स्कोर किस तरह का निकल कर आ रहा है, इसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस किस तरह की निकल कर आ रही है। तो दोस्तों यदि इसका हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे फाइनेंशियल स्कोर चेक करें, the Ratnamani Metals has reported positive financial performance in the December 21 and the score has improved to 12 from 2 in the last 3 months. तो आप यहाँ पे देख सकते हो लास्ट थ्री मंथ्स में इस कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इम्प्रूव होती दिख रही है। और दोस्तों ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज होती है, ये किसी भी कंपनी की जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है वो डिफरेंट पैरामीटर्स के बेसिस पे कैलकुलेट करती है। जैसे कि इस कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ, जैसे कि इस कंपनी की इनकम की ग्रोथ किस तरह की है, ईपीएस का डाटा किस तरह का है, शेयर होल्डिंग का पैटर्न किस तरह का है। So all parameters are improving on quarter on quarter basis in the last three months. तो बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड इसकी जो नेट सेल्स है that is reported to be highest at 927 crore. PBT less is also grown at 23% and the PAT has grown at 22%. तो ओवरऑल बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड जो है यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो इसलिए आप धीरे-धीरे करके इस स्टॉक को अकमुलेट करते रहें। जहाँ पे यदि हम इस कंपनी की परफॉर्मेंस कंपेयर करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो रेवेन्यू है वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इंप्रूवमेंट शो कर रहा है। नेट प्रॉफिट का डाटा भी इंक्रीज हो रहा है, ईपीएस में भी पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल रहा है, cash EPS is also increasing. All the financial parameters are improving on a quarter on quarter basis. Margin जरूर आपको जो है वो नेगेटिव ट्रेंड शो कर रहे हैं, मार्जिन में स्लाइट रिडक्शन देखने को मिल रही है।
तो आइए इसकी लेटेस्ट अनाउंसमेंट जान लेते हैं। दोस्तों, इस कंपनी को एक बहुत ही बड़ा ऑर्डर भी मिल चुका है। कल की न्यूज़ है सिक्स मई की, that is this company has informed the Bombay Stock Exchange that is the company has received new domestic orders aggregating to rupees two hundred and six crore. तो दोस्तों, इस कंपनी को नया ऑर्डर भी मिल गया है that will be executed in the year financial year 22 to 23। ये बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन है इस स्टॉक में, इसीलिए ही फ्राइडे के दिन बहुत ही बड़ी जो है ब्रेकआउट भी देखने को मिली थी, क्योंकि इस कंपनी को नया ऑर्डर मिला है। ये जो ऑर्डर है ये 22-23 में कंप्लीट किया जाएगा। इसका डायरेक्ट बेनिफिट इस कंपनी को मिलेगा। इसकी परफॉर्मेंस आपको इम्प्रूव होती दिखेगी इन द कमिंग टाइम। तो इसलिए इस स्टॉक में जो है आने वाले टाइम में बहुत ही बुलिश ट्रेंड देखने को मिल सकते हैं। आइए इसके कुछ और टेक्निकल जो है वो डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। इसकी जो कंपनी की बिजनेस है that is in the steel tubes and pipes. यदि इस कंपनी की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ देखें तो this is a cash rich company, क्योंकि इस कंपनी का जो नेट कैश फ्लो है एंड कैश है वो कंटिन्यूसली इंप्रूव हो रहा है from the different type of the operating activities. Market capitalisation देखें तो 10,546 करोड़ का है। पीई रेशो 32 की है, सेक्टर की पीई रेशो 23 की है। सेक्टर के कंपैरेटिवली ज़रूर अभी ये जो स्टॉक है थोड़ा कॉस्टली आपको मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, इसके मूविंग एवरेज भी हम चेक कर लेते हैं। तो शॉर्ट में अब इस स्टॉक में अप्स एंड डाउन ही देखने को मिल रहे हैं, कंटिन्यूसली वॉलेटिलिटी ही पाई जा रही है। लेकिन लॉन्ग टर्म में ज़रूर इसकी स्टॉक की प्राइस में अच्छा ट्रेंड देखने को मिल रहा है। जैसे कि हमने आपको चार्ट में भी बताया है, जैसे जैसे इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करोगे वैसे वैसे ही इसमें आपके रिटर्न्स बढ़ते ही जाएंगे। वॉल्यूम का ट्रेंड देखें तो यहाँ पे भी शानदार इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है। वन मंथ का एवरेज देख लो, वन वीक का एवरेज देख लो, थर्सडे का वॉल्यूम देख लो, या आप लास्ट वर्किंग डे फ्राइडे का वॉल्यूम देखें तो यहाँ पे आपको कंटिन्यूसली इंक्रीजिंग ट्रेंड ही देखने को मिला है। तो इसकी जो ब्रेकआउट हुई है that is accompanied by the steep rise in the volume, तो ये बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन है। इसमें बहुत ही अच्छा ट्रेंड आपको देखने को मिल सकता है। इसके जो क्यू फोर के पैट का डाटा है जहाँ पे ज़रूर आपको रिडक्शन देखने को मिल सकती है एंड द पैट में dip by eight percent to hundred crore nearly, this has been estimated by the ICICI Direct. आगे बढ़ते हैं और इसका लॉन्ग टर्म का ग्रोथ पैटर्न देख लेते हैं। तो लॉन्ग टर्म का फाइव ईयर का रेवेन्यू डाटा देखें तो यहाँ पे आपको इंक्रीजिंग ट्रेंड ही देखने को मिलेगा। 2017 में इसका रेवेन्यू 1411 करोड़ था, 21 में ये बढ़ के 2298 करोड़ हो गया है। नेट प्रॉफिट का डाटा देखें तो यहाँ पे भी इंक्रीजिंग ट्रेंड ही देखने को मिला है। इसके नेट प्रॉफिट में भी लास्ट फाइव इयर्स में ग्रोथ है। 21 में ज़रूर थोड़ी रिडक्शन देखने को मिली थी, लेकिन 22 में ज़रूर आपको रिकवरी देखने को मिल सकती है because of the end of the lockdown.
शेयर होल्डिंग देखें तो यहाँ पे भी बहुत ही अच्छा बढ़िया मिक्स शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो प्रमोटर के पास नियरली 60 परसेंट का स्टेक है, एफ I S के पास 12 परसेंट का स्टेक है, डी I S के पास 16 परसेंट का स्टेक है, पब्लिक के पास 11 परसेंट के अराउंड स्टेक है। यदि इसका स्टेक का एनालिसिस करें तो जो म्यूचुअल फंड्स हैं, एफ I Is हैं, वो इस कंपनी में अब खरीदारी कर रहे हैं in the quarter ending March 22, तो उनकी होल्डिंग जो है वो इस कंपनी में बढ़ रही है। प्रमोटर की होल्डिंग अनचेंज्ड है, म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग इंक्रीज हो गई है फ्रॉम 15.53% टू 15.97%। सिमिलरली एफ I Is की होल्डिंग भी इस कंपनी में इंक्रीजिंग ट्रेंड ही शो कर रही है। ये बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन है, इसलिए इस स्टॉक में आपको आने वाले टाइम में बहुत ही बड़े टारगेट हिट होते दिख सकते हैं, ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। इसका यदि हम वैल्यूएशन चेक करें तो वैल्यूएशन थोड़ी कॉस्टली ज़रूर दिखेगी, लेकिन आर ओ ई परसेंटेज की वैल्यू भी डिसेंट है, 13.88% है। डेप्ट टू इक्विटी रेशो भी इसका लो है, 0.07 है। आप कह सकते हो नियरली DEBT FREE कंपनी है। Financials are looking very very strong and technically भी अब इस स्टॉक में बहुत ही बुलिश ट्रेंड जो है वो देखने को मिल चुका है। इसलिए आने वाले टाइम में नेक्स्ट वन टू टू ईयर्स में ये जो स्टॉक है 3000 की ओर जो है वो आपको टारगेट में हिट करता दिख सकता है। तो इसके लिए आपको धीरे-धीरे करके इस स्टॉक में अकमुलेशन करनी होगी और डिप में इसको बाई करते रहना होगा, तभी आपको आने वाले टाइम में बढ़िया रिटर्न्स मिल पाएंगे।